नमस्कार दोस्तों, मैं आपके सामने आज दोबारा से हाजिर हूँ एक नई मोटिवेशनल कहानी लेकर। दोस्तों, होता क्या है इस दुनिया में, हर कोई आदमी बड़ा बनना चाहता है। कौन सा ऐसा आदमी है जो बड़ा बनना नहीं चाहता? कोई भी नहीं, लगभग सब। लेकिन सच्चाई यह है कि इस दुनिया में 90 परसेंट लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ सोचते हैं कि हम बड़े हो बन जाएं, और उनमें से सिर्फ 100 में से 10 परसेंट आदमी ऐसे होते हैं जो सोचते हैं और सोचते हैं, फिर उसके बाद करते हैं, उसके बाद करते हैं, और जो करते हैं वही आगे बढ़ते हैं, और जो बढ़ते हैं, जो बढ़ जाते हैं तो वो 90 परसेंट लोगों पे 10 परसेंट लोग राज किया करते हैं। वो मतलब उनको अपने अंडर में रखते हैं। सिर्फ 10 परसेंट लोग 90 परसेंट लोगों पे राज करते हैं। तो ऐसा क्या था उन नब्बे परसेंट लोगों में? क्या था उन नब्बे परसेंट लोगों में जो कि दस परसेंट के अधीन आ गए? दस परसेंट लोग उनके ऊपर का, काम कर रहे हैं, उनको हैंडल कर रहे हैं, उनको अपने हिसाब से चला रहे हैं। क्या कमी थी उन लोगों में? उन नब्बे परसेंट लोगों में ऐसा क्या कम रह गया था दोस्तों? अरे उन लोगों ने सिर्फ सोचा, सोचा, उन्होंने काम किया नहीं, किया नहीं, सिर्फ सोचते रहे और सोचते रहे और सोचते रहे। लेकिन जो दस परसेंट लोग थे उन्होंने काम किया, सोचा, किया, सोचा, किया, सोचा, किया, सोचा, किया, करते गए, करते गए, करते गए, और एक दिन वो बड़े आदमी बन गए। दुनिया उनके पीछे चलने लगी। दोस्तों, ऐसा कौन सा आदमी है दुनिया में जिसके ऊपर परेशानी नहीं आती है? हर एक आदमी के ऊपर परेशानी आती है, बहुत ज़्यादा परेशानी आती आती है, बहुत बड़ी परेशानियां आती हैं। लेकिन असली इंसान वही जो इन परेशानियों से निकल जाता है, या तो अपने दिमाग से निकलता है या फिर अपनी चतुराई से निकल जाता है, लेकिन निकल जाता है। और वो कौन से लोग होते हैं? वो दस परसेंट लोग होते हैं। लेकिन अगर उन नब्बे परसेंट लोगों में से कोई आदमी अगर बाहर निकल जाता है तो उसके जीवन में या तो किसी का सही रास्ता, सही कि, किसी की सही डायरेक्शन होती है, तब वो निकल पाता है। जब दोस्तों बुरा वक्त आता है तो जो बड़े लोग होते हैं वो अपने आप में खुद टूटते नहीं हैं, वो अपने आप को इससे बाहर आने का कोशिश करते हैं, वो किताबें पढ़ते हैं, मोटिवेशनल कहानियाँ सुनते हैं, मोटिवेशनल लोगों को फॉलो करते हैं, मोटिवेशनल लोगों को सब्सक्राइब करते हैं, ताकि बुरे वक्त में उनके कुछ speech सुन सकें हम।
दोस्तों, जब परेशानी होती है तो ऐसे इंसान ऐसे भंवर में फंस जाता है कि वहाँ से निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे time में किसी के द्वारा बोले गए प्रेरक शब्द या फिर कहीं पे लिखी हुई प्रेरक कहानियाँ पढ़ने से लोग बाहर आ जाते हैं। तो दोस्तों, इसी सीरीज में मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। ये कहानी है, एक बहुत समय पहले एक बहुत बड़े प्रतापी राजा रहा करते थे। वो हर एक आदमी की इज्जत करते थे, लोग उनकी इज्जत करते थे, वो लोगों को वो लोगों को उपहार दिया करते थे, लोग उन्हें उपहार दिया करते थे, काफ़ी फ्रेंडली माहौल में रहा करते थे, वो सबके प्रिय थे। तो ऐसे ही उनके दरबार में एक विदेश से कोई आगंतुक आया, मतलब कोई आगंतुक आया। उसने राजा को खुश होकर एक बहुत सुंदर सा, बहुत सुंदर सा पत्थर उपहार में दिया। क्या दिया? पत्थर उपहार में दिया। राजा उस पत्थर को लेके बड़े खुश हुए, इतने खुश हुए, इतने खुश हुए उस आगंतुक से, उसने पत्थर ही बहुत सुंदर था। राजा उससे आगंतुक से बोले कि भाई तुम्हारा पत्थर तो इतना सुंदर है कि इसका पूजनीय हो गया, मतलब इसकी पूजा करने लायक है, बहुत सुंदर है, बहुत इस, इस पत्थर की तो पूजा करनी चाहिए। यह सुनकर वो आगंतुक बोला कि अगर महाराज आपको इतना अच्छा पूजनीय लगा है तो आप इसको पूजा करने लायक ही बना दीजिए, इससे बड़ी मेरी लाइफ में कोई, इससे बड़ी कोई उपलब्धि होगी नहीं अगर आप इस पत्थर को पूजनीय बना देते हैं। राजा सबका सम्मान करता था और सबकी रिस्पेक्ट करता था, तो उसने क्या किया कि उसने कहा चलो हम इस पत्थर को एक पूजनीय पत्थर ही बना देंगे। इस पत्थर को क्या बना देंगे हम, एक पूजनीय पत्थर ही बना देंगे। उसने, उन्होंने जो तुरंत राजा ने अपने मंत्री को आदेश दिया, बुलाया अपने पास और कहा लो ये पत्थर ले जाओ और इस पत्थर की एक बहुत सुंदर सी भगवान विष्णु की प्रतिमा बना के लाओ। क्या बना के लाओ? भगवान विष्णु की एक सुंदर सी प्रतिमा बना के लाओ। मंत्री ने पत्थर लिया और राधा, राजा के आदेश के अनुसार उस एरिए का, उस राज्य का जो सबसे अच्छा मूर्तिकार था, मतलब जो सबसे अच्छा मूर्ति बनाने वाला था, सबसे अच्छा मूर्तिकार उसके पास गया और उससे बोला, उससे बोला कि ये राजा का आदेश है, ये राजा का आदेश है कि तुम्हें इस पत्थर से एक बहुत सुंदर सी मूर्ति बनानी है। क्या बनानी है? एक मूर्ति बनानी है बहुत सुंदर सी, जो बहुत सुंदर हो देखने में, और इस मूर्ति के बनाने के बदले में तुम्हें पचास स्वर्ण मुद्रिकाएँ भी मिलेंगी। अगर आप इस मूर्ति को बना देते हो तो आपको हम कितने मुद्रिकाएँ देंगे, स्वर्ण मुद्रिकाएँ देंगे पचास, मतलब पचास स्वर्ण की सोने की सिक्के दिए जाएंगे, मुद्रिकाएँ दी जाएंगी आपको।
अब जब उसने मूर्तिकार ने यह सुना कि यह पचास स्वर्ण मुद्रिकाएँ मिलेंगी तो वो बहुत खुश हुआ। वो इतना खुश हुआ, इतना खुश हुआ कि वो मंत्री के वहाँ से जाने का इंतज़ार करने लगा। और जैसे ही मंत्री जी उसके दरवाजे से बाहर निकला, वो फ़ौरन छैनी हथौड़ा पकड़ा उसने और उसको पत्थर को तोड़ने का प्रयास करने लगा। उसने हथौड़े से पत्थर पे पहला प्रयास किया और जब पहला प्रयास करते ही हुआ क्या कि उसका पत्थर से हथौड़ा फिसल गया। उसने दूसरा प्रयास किया, तीसरा प्रयास किया और चौथा प्रयास किया। वो प्रयास करता ही गया, करता ही गया, करता ही गया, लेकिन वो पत्थर टूटा नहीं। जब वो पत्थर टूटा नहीं तो वो बड़ा निराश हुआ। उसने ऐसे करते ही करते, उसने करते ही करते उसने कम से कम पत्थर पर पचास बार करे, लेकिन पत्थर जस का तस रहा, बिल्कुल नहीं हिला, बिल्कुल नहीं टूटा। उसने कई बार किए, कई बार किए, पत्थर नहीं टूटा। जब वो पचास बार उसके ऊपर प्रहार करके गया, कर गया, तो उसने अंतिम बार प्रयास करने का सोचा। उसने अंतिम बार सोचा कि अब एक बार तोड़ के और देखता हूँ। उसने हथौड़ा उठाया। उसने क्या करा, हथौड़ा उठाया, लेकिन उसने यह सोचकर प्रयास करने से पहले ही छोड़ दिया कि यार जब ये पचास बार में नहीं टूटा है तो अब क्या टूटेगा। जब मैंने इसको पचास बार प्रयास कर लिया है और अभी तक नहीं टूटा है तो अब नहीं टूटेगा। और उसने ये छोड़कर, ये सोचकर उसने छोड़ दिया। उसने आगे प्रयास नहीं किया और उसने पत्थर तोड़ने की कोशिश छोड़ दी। जब उसने पत्थर तोड़ने की सोच कोशिश छोड़ दी तो वो मंत्री के पास गया और मंत्री से उसने बोला कि महाराज, कि आप अपना पत्थर लीजिए, ये पत्थर टूट नहीं सकता और जब ये टूटेगा नहीं तो इसकी मूर्ति बन नहीं सकती और इस पत्थर से कोई मूर्ति बनेगी नहीं। ये पत्थर किसी काम का नहीं है, सिर्फ चमकीला है, बस देखने का है, लेकिन इससे मूर्ति नहीं बनाई जा सकती है। उसने प्रयास छोड़ दिया, उसने वापस कर दिया पत्थर। लेकिन मंत्री की समस्या तो बढ़ गई। मंत्री सोचे कि ये हुक्म तो राजा का है और इसमें से मुझे मूर्ति बना के देनी ही पड़ेगी, जो कि बहुत ज़रूरी है। अगर नहीं देंगा, अगर नहीं देता हूँ मैं इसकी मूर्ति बना के तो राजा मेरी गर्दन को कलम कर देंगे। उसने कहा मूर्ति तो बना के देनी पड़ेगी, चाहे सुंदर ना हो, लेकिन देनी तो है। अब वो उस पत्थर को लेके जो उससे छोटा, उस बड़े कारीगर से जो छोटा मूर्तिकार था उसके पास गया।
और उसको मूर्ति देते हुए बोला, उसको मूर्ति के लिए पत्थर देते हुए बोला कि ये पत्थर है, इससे तुम्हें एक विष्णु भगवान की मूर्ति बनानी है। अगर तुम ये मूर्ति बना देते हो तो हम आपको सौ स्वर्ण मुद्रिकाएँ देंगे। क्या देंगे? सौ स्वर्ण मुद्रिकाएँ। ये सुनकर वो भी बड़ा खुश हुआ। उसने कहा, ठीक है ठीक है महाराज, बन जाएगी और आप दो तीन दिन में इसको ले जाना। मंत्री के जाने के तुरंत बाद उसने हथौड़ा उठाया और जैसे ही उसने पहला हथौड़ा मारा, पत्थर टूट गया। क्या हो गया दोस्तों? पत्थर टूट गया। उसका खुशी का ठिकाना नहीं, उसने फटाफट उस पत्थर से मूर्ति, एक सुंदर सी मूर्ति बना दी। जब उसने एक सुंदर सी मूर्ति बना दी और उसने दो तीन दिन के अंदर मूर्ति तैयार की और बहुत अच्छी रंग रोगन बढ़ गया, फ़र्स्ट क्लास बढ़िया करके मंत्री को वापस कर दी। जब मंत्री उसको वापस कर दी, जब मंत्री के हाथ में वो मूर्ति आई और उसने पूछा कि आपने ये मूर्ति कैसे बनाई, उसने कहा, महाराज ये पत्थर तो बहुत ही मुलायम था, नरम था, मैंने पहला ही हथौड़ा मारा और ये टूट गया। जैसे ही टूट गया, मैंने इससे फर्स्ट क्लास अच्छी सी मूर्ति बना दी। अब मंत्री मन ही मन सोचने लगा, काश पहले वाले ने एक प्रयास और किया होता, काश पहले वाले ने इस पत्थर को तोड़ने का एक प्रयास और किया होता तो वो पचास स्वर्ण मुद्रिकाएँ उसकी होती। पचास स्वर्ण मुद्रिकाएँ किसकी हो जाती? पहले मूर्तिकार की हो जाती। और ये सोचते हुए उसे काफ़ी अफसोस हुआ। तो दोस्तों, इस कहानी का मोटो यही है कि हमें प्रयास करना चाहिए, हमें हारना नहीं चाहिए। अगर आपको कोई काम अच्छा लगता है तो उसको करना चाहिए। जब तक आपको अच्छा लग रहा है उस काम को आप करते रहिए। जब तक आपको थोड़ी सी उम्मीद है तो उस काम को करिए, छोड़िए मत, करिए उसको। और जब आप उस काम को करते रहेंगे, करते ही रहेंगे, करते रहेंगे, तो इस दुनिया की कोई भी ताकत ऐसी नहीं है जो आपको रोक पाए। आपको कोई नहीं रोक सकता, आप बढ़ते ही जाओगे, कोई नहीं रोकेगा, कोई भी नहीं रोकेगा। आप एक बार किसी काम को स्टार्ट तो करिए, स्टार्ट करो। जब स्टार्ट करोगे तभी आपके सामने परेशानी आएंगी। जब आप स्टार्ट करोगे ही नहीं तो आपको परेशानी कैसे आएंगी? जब परेशानी आएंगी तो उनका सॉल्यूशन भी आएगा। दुनिया में ऐसी कोई भी परेशानी नहीं है जिसका सॉल्यूशन ना हो। हर एक परेशानी का सॉल्यूशन है इस दुनिया में। आप काम स्टार्ट तो करो, आप करो तो, आप सोच ही क्यों रहे हो? सोचने के साथ साथ उसको करो, बढ़ो आगे, बढ़ो तो। जब करोगे तभी बढ़ोगे।